हैं। सबसे पहले कोरोना के आंकड़े। 24 घंटों के दौरान देश में नए मामले आए चवालीस हजार छह सौ तैंतालीस, ठीक हुए मरीजों की संख्या इकतालीस हजार छियानवे और मौत का आंकड़ा चार सौ चौंसठ। कई राज्य हैं जहां कोरोना के मामले कम हो रहे हैं, पर केरल और महाराष्ट्र से अभी भी लगातार ज्यादा केस आ रहे हैं। बीते 24 घंटे में केरल से 20,000 से ज्यादा नए मामले आए और करीब 100 लोगों की मौत हुई। महाराष्ट्र से छह हजार छह सौ पंचानवे नए मामले आए और 120 लोगों की मौत हुई। दूसरी सुर्खी लद्दाख से। भारत और चीन ने गोगरा पोस्ट के पेट्रोल पॉइंट 17 ए से अपने अपने सैनिकों को वापस बुला लिया है। सैनिक अब अपने परमानेंट बेस पर हैं। डिसएंगेजमेंट की यह प्रक्रिया 4-5 अगस्त को हुई। दरअसल 31 जुलाई को भारत और चीन के बीच कोर कमांडर स्तर की 12वीं बैठक हुई थी और तब इस डिसएंगेजमेंट पर सहमति बनी थी। शुरुआती दौर की बैठकों में चीन ने गलवान घाटी में पड़ने वाले PP fourteen petrol point forty, hot spring इलाके में पड़ने वाले पीपी फिफ्टीन और पीपी सेवनटीन ए पर स्थित गोगरा पोस्ट के इलाके में डिसएंगेजमेंट पर सहमति जताई थी, लेकिन चीन पीछे सिर्फ गलवान घाटी से हटा था। गोगरा इलाके से सैनिकों के पीछे हटने को वास्तविक नियंत्रण रेखा पर तनाव कम करने की दिशा में प्रगति के रूप में देखा जा रहा है। तीसरी सुर्खी सुप्रीम कोर्ट से है। कोर्ट ने आज कहा कि इंटेलिजेंस ब्यूरो और सीबीआई न्यायपालिका की मदद नहीं करती। जब जज शिकायत करते हैं तब भी एजेंसियां जवाब नहीं देती। चीफ जस्टिस एनवी रमन्ना की ये टिप्पणी कि जब जज धमकियां मिलने की शिकायतें दर्ज कराते हैं तब भी मदद नहीं मिलती। बार एंड बेंच वेबसाइट के मुताबिक कोर्ट ने यह भी कहा कि हाई प्रोफाइल या गैंगस्टर से जुड़े मामलों में जजों को धमकाया जाता है, लेकिन सीबीआई या पुलिस को शिकायत करने पर भी कुछ नहीं होता। कोर्ट ने यह भी कहा कि जब हाई प्रोफाइल लोगों के खिलाफ फैसले आते हैं तब न्यायपालिका को बदनाम करने का ट्रेंड चलता है। ये सारी बातें सुप्रीम कोर्ट धनबाद में जज की हत्या के मामले की सुनवाई के दौरान कह रहा था। आपको याद होगा पिछले महीने झारखंड के धनबाद में जिला और सेशन जज उत्तम आनंद को एक टेम्पो ने टक्कर मारी थी, जिसमें उनकी मौत हो गई। सुप्रीम कोर्ट ने मामले का स्वतः संज्ञान लिया था। झारखंड सरकार ने यह मामला सीबीआई को सौंप दिया है। इसी सुनवाई में एजेंसियों के काम के लेकर उनके तौर तरीकों को लेकर कोर्ट ने नाराजगी जताई। इसके अलावा कोर्ट ने अब सभी राज्यों को खत लिखकर जजों की सुरक्षा के बारे में जानकारी मांगी है और इस मामले की अगली सुनवाई 17 अगस्त को होगी। चौथी सुर्खी प्रधानमंत्री narendra modi के एक ट्वीट ने बनाई। प्रधानमंत्री ने ट्विटर पर लिखा, देश को गर्वित करने वाले पलों के बीच अनेक देशवासियों का ये आग्रह भी सामने आया कि खेल रत्न पुरस्कार का नाम major dhyanchand जी को समर्पित किया जाए। लोगों की भावनाओं को देखते हुए इसका नाम अब major dhyanchand Khel Ratna पुरस्कार होगा। हम जानते हैं कि खेल रत्न पुरस्कार खेल के क्षेत्र में दिया जाने वाला देश का सर्वोच्च पुरस्कार है। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ इक्यानवे बानवे में हुई थी। पहला खेल रत्न पुरस्कार भारतीय ग्रैंड मास्टर विश्वनाथन आनंद को दिया गया था। अब तक 45 लोगों को दिया जा चुका है। जीतने वाले खिलाड़ी को प्रशस्ति पत्र, अवार्ड और 25 लाख रुपए की राशि दी जाती है। अब तक इस पुरस्कार को पूर्व प्रधानमंत्री राजीव गांधी के नाम पर दिया जाता था, लेकिन अब 30 बरस के बाद इसे major dhyanchand दद्दा के नाम पर कर दिया गया। major dhyanchand हमारे हीरो 1928, 1932, 1936 ओलंपिक में भारत का प्रतिनिधित्व किया प्रतिनिधित्व किया और तीनों ही दफा भारत ने ओलंपिक में गोल्ड जीता।
हॉकी के जादूगर major dhyanchand. Dhyanchand के नाम पर जब ये अवार्ड हुआ तो पॉलिटिक्स भी शुरू हो गई। भाजपा वालों ने कहा बिल्कुल सही फैसला है, आखिर खेल पुरस्कार किसी नेता के नाम पर क्यों हो, खेल के सबसे बड़े लेजेंड के नाम पर होने चाहिए, बिल्कुल सही तर्क है। इसके बाद Congress के खेमे ने कहा कि तब तो सारे ही प्रतिष्ठान भी खिलाड़ियों के नाम पर होने चाहिए और उन्होंने निशाना साधा हाल में अहमदाबाद में खुले बड़े विश्व स्तरीय स्टेडियम का, जिसका नाम narendra modi के नाम पर रखा गया, क्रिकेट स्टेडियम। और उसके बाद भाजपा वालों ने पूरी सूची निकाल दी कि पहले ये बताइए कि राजधानी दिल्ली समेत जो देश भर में पंडित जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी और राजीव गांधी के नाम पर खेल प्रतिष्ठान बने हैं, उनका क्या।
पर उम्मीद है कि अब देश के खिलाड़ियों के नाम पर और ज्यादा स्टेडियम्स के नाम और अन्य स्कीम्स का नाम भी रखा जाएगा। सबसे पहले सबसे पहले तो narendra modi स्टेडियम का नाम भी बदल दीजिए, अरुण जेटली स्टेडियम का नाम भी बदल दीजिए, भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पे निर्मित स्टेडियम का नाम भी बदल दीजिए।
major dhyanchand जी खेल के क्षेत्र में बहुत ही सम्मानजनक और प्रेरणादायी नाम है और निश्चित रूप से जब भी किसी प्रकार के अवार्ड के बारे में विचार करना चाहिए तो उस क्षेत्र के लोगों को किस नाम से प्रेरणा मिलेगी इसका ध्यान हमेशा रखा ही जाना चाहिए और मुझे लगता है मोदी जी ने ठीक किया।
तो ये सियासत है, दोनों तरफ से चल रही है, पर मुझे खुशी है कि देश major dhyanchand के योगदान को याद कर रहा है। लेकिन दद्दा को अभी तक भारत रत्न नहीं मिला, महामना मदन मोहन मालवीय को मिला और भी कई विभूतियों को मिला, लेकिन एक हिस्टोरिक जस्टिस है जो अभी बाकी है। इसमें विक्रम साराभाई जैसे वैज्ञानिक हैं, इसमें major dhyanchand जैसे खिलाड़ी हैं, कई नाम हैं जिनका नाम भारत रत्न की फेहरिस्त में होना ही चाहिए। और हम उम्मीद करते हैं कि narendra modi सरकार इस पर भी ध्यान देगी। सरकार का जिक्र आया तो संसद का जिक्र। संसद में आज क्या हुआ बताएंगे आपको मेरे साथी निखिल वाट।
संसद के मानसून सत्र का तीसरा हफ्ता भी हंगामे में ही गुजरा। सोमवार से शुक्रवार तक एक भी दिन ऐसा नहीं गुजरा जब सदन शुरू होते ही हंगामा न हुआ हो। हर दिन शोरगुल होता रहा। विपक्षी दल पेगासस और किसानों के मुद्दे पर चर्चा की मांग करते रहे, लेकिन विपक्ष के स्थगन प्रस्ताव नोटिस खारिज किए जाते रहे। आज भी लोकसभा में विपक्षी सांसदों ने वेल में जाकर प्रदर्शन किया, पोस्टर लहराए, जिसके बाद सदन की कार्यवाही को 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दिया गया। सदन की कार्यवाही दोबारा शुरू हुई तो हंगामे और नारेबाजी के बीच टैक्सेशन लॉ अमेंडमेंट बिल 2021 और सेंट्रल यूनिवर्सिटीज अमेंडमेंट बिल 2021 पारित हो गए। इसके बाद सदन की कार्यवाही को सोमवार तक के लिए स्थगित कर दिया गया। राज्यसभा में भी पूरे दिन जमकर शोरगुल हुआ, जिसकी वजह से सदन को पहले 12 बजे तक और फिर इसके बाद पूरे दिन के लिए स्थगित कर दिया गया। अब सदन की कार्यवाही 9 अगस्त सोमवार सुबह 11 बजे शुरू होगी। हंगामे के बीच एक खबर भी आई कि सरकार ने राज्यसभा में पेगासस मुद्दे पर पूछे गए सवाल को ब्लॉक कर दिया है। हिंदुस्तान टाइम्स अखबार में छपी खबर के मुताबिक केंद्र सरकार ने राज्यसभा में यह हवाला दिया है कि मामला कोर्ट में है, ऐसे में इस सदन में चर्चा नहीं हो सकती है और न ही सवाल पूछे जा सकते हैं।
सीपीआई सांसद बिनॉय विश्वम ने पेगासस से जुड़ा सवाल राज्यसभा में पूछा था। बिनॉय के मुताबिक अभी तक उन्हें सवाल का आधिकारिक जवाब नहीं मिला है, लेकिन अनौपचारिक तरीके पर उन्हें बता दिया गया है कि उनके सवाल को मंजूरी नहीं दी गई है। आज सुबह सदन शुरू होने से पहले विपक्षी दलों के नेताओं ने राज्यसभा में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे के कमरे में बैठक की। सदन में आगे की रणनीति क्या हो, इस पर चर्चा इस बैठक के दौरान हुई। बैठक के बाद मल्लिकार्जुन खड़गे ने बताया कि किसानों को समर्थन देने के लिए सभी विपक्षी दल आज जंतर मंतर जाएंगे, जिसके बाद राहुल गांधी समेत विपक्ष के कई नेता बस में बैठकर जंतर मंतर पहुंचे। तीन नए कृषि कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे किसान संगठनों ने जंतर मंतर पर किसान संसद लगा रखी है। इस प्रतिनिधिमंडल में जो मिलने गया था किसानों से, Congress, डीएमके, शिवसेना, समाजवादी पार्टी, राजद, वामदल शामिल रहे। विपक्षी दलों के इस प्रतिनिधिमंडल में तृणमूल Congress, तृणमूल Congress, आम आदमी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी शामिल नहीं थी।